Hello students, welcome to Bansal Learning. तो आज हम फिर से लेके आए हैं आपके लिए एक वीडियो current Affairs से रिलेटेड, जिसमें हम सारे क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट जो हैं और बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस हैं जो हमारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में हमें देखने को मिलते हैं। जैसे कि हम आईएएस की तैयारी कर रहे हैं या फिर बैंक पीओ की तैयारी कर रहे हैं, एसएस, एसएससी की तैयारी कर रहे हैं, रेलवे की या किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की जिसमें current Affairs कवर होता है। तो इस वाली वीडियो में हम देखेंगे कि पद्म अवार्ड को लेके जो भी क्वेश्चंस हैं इम्पॉर्टेंट, वो क्वेश्चंस मैंने इसमें कवर करने की कोशिश की है और इसमें से डेफिनेटली आपको कॉम्पिटिटिव एग्जाम में कुछ ना कुछ क्वेश्चंस देखने को ज़रूर मिलेंगे। तो देख लेते हैं अपना पहला क्वेश्चन। उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम डेली आप तक पहुंच सकें नई वीडियो के साथ। अगर आप सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो हमारी डेली की वीडियो नोटिफिकेशंस आप तक नहीं पहुंच पाएंगी। सब्सक्राइब करने के साथ साथ आप बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिए, क्योंकि हम डेली आपके लिए एक अच्छा कंटेंट बनाने की कोशिश कर रहे हैं जो आप तक पहुंच सके, और ये कंटेंट आप अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर सकते हैं। तो पहला क्वेश्चन है हमारा, वर्ष 2020 में कितने लोगों को पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया? चार ऑप्शंस हैं, चार में से एक ऑप्शन ही करेक्ट होगा, इसमें से हमें एक ऑप्शन ही चूज करना है। तो इसका आंसर देखते हैं। वर्ष 2020 में सात लोगों को पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया। इसका एक्सप्लेनेशन भी लिखा हुआ है मैंने साथ के साथ हिंदी में, ताकि हम सब आसानी से समझ सकें। पद्म विभूषण पुरस्कार 2020 में सात लोगों को प्रदान किया गया। सबसे अधिक चार पुरस्कार जो मिले वो पब्लिक अफेयर्स के फील्ड में मिले हैं। नेक्स्ट is, निम्नलिखित में से कौन पद्म विभूषण पुरस्कार 2020 का विजेता नहीं है? इन चारों में से हमें देखना है कि पद्म विभूषण का विजेता इसमें से कौन नहीं है। तो हमारा आंसर है मैरी कॉम। मैरी कॉम को पद्म विभूषण पुरस्कार 2020 के लिए चुना गया है। वह पद्म विभूषण पुरस्कार की सूची में नहीं है। मींस उनको नॉमिनेट किया गया था पद्म विभूषण पुरस्कार के लिए, बट वो विनर नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पद्म भूषण पुरस्कार विजेता सुश्री कृष्णमल जगन्नाथ किस क्षेत्र से संबंधित हैं? तो इन चार ऑप्शंस में से हमें ये बताना है कि विजेता जो है सुश्री कृष्णमल, ये किस फील्ड से रिलेटेड है? तो ये सामाजिक कार्य से रिलेटेड है। ठीक है, सुश्री कृष्णमल तमिलनाडु की एक सामाजिक कार्यकर्ता हैं। उन्होंने गरीबों को, भूमिहीनों को, लोगों के जीवन के उत्थान के लिए कड़ी मेहनत की है। तो इसी के लिए उनको पद्म भूषण पुरस्कार 2020 मिला।
अगला क्वेश्चन है हमारा, विजेताओं को पद्म पुरस्कार कौन देता है? बड़ा ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, हो सकता है काफ़ी लोग इसमें हम कंफ्यूज हो जाएं। तो इसके लिए ये क्वेश्चन मैंने इसमें डाला है कि हमें पद्म पुरस्कार कौन देता है विनर्स को। तो पहला ऑप्शन है हमारे पास राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, स्पीकर या इनमें से कोई भी नहीं। तो इसका आंसर है भारत के राष्ट्रपति। पद्म पुरस्कार भारत के राष्ट्रपति द्वारा प्रदान किए जाते हैं। ये पुरस्कार राष्ट्रपति भवन में आयोजित एक समारोह में दिए जाते हैं। I hope कि आपको क्वेश्चंस देखने में और उनके आंसर्स मिलने में काफ़ी मज़ा आ रहा होगा। तो आप इस वीडियो को एंजॉय करें एंड तक, इसमें और भी इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस हैं आगे काफ़ी। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में तीसरा सबसे बड़ा पद्म पुरस्कार कौन सा है? इन चारों में से कौन सा पुरस्कार तीसरे सबसे बड़ा पद्म पुरस्कार है? भारत रत्न, पद्म विभूषण, पद्म भूषण, पद्मश्री। तो इसका आंसर है पद्मश्री। पद्म पुरस्कार तीन श्रेणियों में दिए गए हैं। सबसे पहला पद्म विभूषण, फिर पद्म भूषण, तीसरा पद्मश्री। तो पद्मश्री भारत में तीसरा सबसे बड़ा पद्म पुरस्कार है। यह उल्लेख करने के लिए कि भारत रत्न भारत का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है। अगला क्वेश्चन हमारा है, पद्म पुरस्कारों की स्थापना कब हुई? इसमें से कौन से ईयर में स्थापना की गई पद्म पुरस्कारों की? इसका आंसर है 1954। पद्म पुरस्कारों की घोषणा हर, हर साल की जाती है। पद्म पुरस्कार के विजेताओं का चयन परम पद्म पुरस्कार समिति द्वारा की गई सिफारिशों के आधार पर किया जाता है। ये पुरस्कार 1954 में स्थापित किया गया था। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है या है? एक भी हो सकता है, दो भी हो सकता है, इसलिए हमने है और है यूज किया है। तो पहला है, अधिकतम तीन व्यक्ति किसी भी वर्ष में भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित किए जा सकते हैं। दूसरा, पद्म पुरस्कार समिति का गठन भारत के राष्ट्रपति द्वारा हर साल किया जाता है। ऑप्शन है हमारे पास या तो केवल फर्स्ट या फिर केवल सेकंड या फिर दोनों या फिर इनमें से कोई सा भी नहीं। तो इसका आंसर देख लेते हैं। इसका आंसर है केवल वन। इसका मतलब ये हुआ कि अधिकतम तीन व्यक्ति किसी भी वर्ष में भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित किए जा सकते हैं। इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। किसी भी विशेष वर्ष में अधिकतम तीन व्यक्तियों को भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया जा सकता है। जैसे कि वर्ष 2019 में तीन व्यक्तियों को मिला था, प्रणब मुखर्जी, नानाजी देशमुख और भूपेन हजारिका को यह प्रतिष्ठित नागरिक पुरस्कार मिला था।
अगला क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित अभिनेत्री में से किसे पद्मश्री पुरस्कार 2020 के लिए चुना गया? कंगना रनौत, प्रियंका चोपड़ा, माधुरी दीक्षित, शिल्पा शेट्टी। हमारा आंसर है कंगना रनौत। कंगना रनौत को पद्मश्री पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, वर्ष 2020 में कितने पद्म पुरस्कार दिए गए हैं? ये तो किसी को भी नहीं पता होगा, ठीक है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो पता होना चाहिए आपको। इसका आंसर है 141। वास्तव में पद्म पुरस्कारों में तीन श्रेणियां शामिल हैं, है ना। अभी हमने पिछली कुछ क्वेश्चंस में देखा कि कितनी श्रेणियां हैं पद्म पुरस्कारों में, तो इसलिए कुल 141 लोगों को पद्म पुरस्कार के लिए चुना गया 2020 में। लास्ट क्वेश्चन है हमारा इस वीडियो का, निम्नलिखित में से क्या सही ढंग से मेल नहीं खाता है? तो ये कुछ नाम दिए गए हैं उनकी फील्ड के अकॉर्डिंग। इसमें से हमें देखना है कि कौन सा नाम उनकी फील्ड के हिसाब से करेक्ट है या नहीं है। तो हमारा आंसर है सी, श्री विश्वेश तीर्थ स्वामी जी जो हैं वो एक भारतीय हिंदू गुरु हैं और श्री पेजावर अधोक्षज मठ उडुपी के पूर्व स्वामी जी भी हैं। स्वामी जी ने पूर्ण गुरु विद्यापीठ को स्थापना बेंगलुरु में की है। तो इनका जो है ये मैच नहीं करता साहित्य और शिक्षा से। तो ये थे हमारे कुछ बहुत ही important and interesting question related to Padma awards, ठीक है। हमारी वीडियो बहुत ही छोटी रहती हैं ताकि आप लोग इसको एंजॉय कर सकें, बोर ना हो, और 10 क्वेश्चन के आंसर एक बार को याद करने में ईजी होते हैं, इसलिए हम कोशिश करते हैं कि छोटी-छोटी वीडियो में आपको रेलिवेंट कंटेंट प्रोवाइड करें। अगर आप CBSE, IIT JEE and NEET के Online Classes लेना चाहते हैं तो आप विजिट करें W W dot Bansal dot live या कॉल कर सकते हैं किसी भी इंक्वायरी के लिए इन दोनों नंबर्स पे। तो मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ये वीडियो शेयर कीजिए, वीडियो को थॉरली बार-बार देखिए ताकि आप साथ ही साथ इन क्वेश्चंस को और उनके आंसर्स को याद कर सकें। Thank you.